Hey guys, this is ten R footballer, welcome back to the channel. तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Round Glass Punjab FC के बारे में। जी हाँ, कि आप इस एकेडमी को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। Round Glass Punjab FC का आपने नाम सुना ही होगा यार, क्योंकि ये रिसेंट में ही आईएसएल लेवल का क्लब बन चुका है। जी हाँ, अब ये आईएसएल में कम्पीट करता है। तो ये इंडिया का पहला ऐसा क्लब है जो कि आई लीग से प्रमोट होकर डायरेक्टली आईएसएल में पहुंचा है। तो जो अगर क्लब आईएसएल लेवल में कम्पीट करता है तो यार यहाँ पे इतनी सारी अपॉर्चुनिटी बनती है जिसकी कोई कह नहीं सकता मैं। जी हाँ, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपको बनेगी अगर आप इसकी एकेडमी को ज्वाइन करके रखते हैं तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा चांसेस मिलेंगे और काफ़ी हद तक तो चांसेस मैं कहूँगा कि आप डायरेक्टली आईएसएल में भी पिक हो सकते हैं। तो इतने अच्छे अच्छे चांसेस आपको बन जाएंगे इस एकेडमी के थ्रू। तो इस वीडियो में मैं आपको यही सब बताऊंगा कि आप Round Glass Punjab FC को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, क्या एज लिमिट रहेगी, पूरी इंफॉर्मेशन मैं दूंगा Round Glass Punjab FC के बारे में। तो वीडियो में पूरे एंड तक बने रहिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक भी करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो सबसे पहले हम Round Glass Punjab FC की लोकेशन को जान लेते हैं कि आखिरकार Round Glass Punjab FC situated कहाँ है। तो इसकी जो लोकेशन है वो मोहाली पंजाब में, मतलब आप चंडीगढ़ ही समझ लीजिए। और भी ज़्यादा इसके सेंटर है पंजाब में, लेकिन जो मेनली जो मानी जाती है वो मोहाली पंजाब में ही मानी जाती है। अब लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं कि कई लोग मिनर्वा और Round Glass Punjab FC में कंफ्यूज रहते हैं, तो इस चीज़ को मैं क्लियर कर देता हूं आप लोग को। क्या होता है कि मिनर्वा का आज से दो से तीन साल पहले मिनर्वा के जो ओनर है, मिनर्वा पंजाब एफसी के ओनर रंजीत बजाज जी, वो अपनी जो सीनियर टीम है मिनर्वा की वो सेल कर देते हैं Round Glass Punjab FC private limited को। जी हाँ, जो उनकी सीनियर टीम होती है जो आई लीग वगैरह में कम्पीट करती है, उस टीम को वो बेच देते हैं Round Glass Punjab FC वालों को। कहा जाता है कि वो कह रहे थे कि हमें सिर्फ ग्रास रूट लेवल में ही फोकस करना है, यूथ लेवल में ही फोकस करना है, जिसकी वजह से वो अपनी सीनियर टीम को बेच देते हैं Round Glass Punjab FC को। तो उसके बाद से क्या होता है कि Round Glass Punjab FC संभालती है मिनर्वा की सीनियर टीम को। फिर वो लोग अपना जो नेम है वो लोग चेंज कर देते हैं, एक कॉमन नेम रख देते हैं मिनर्वा पंजाब एफसी और Round Glass Punjab FC से दोनों से कॉमन नेम लेते हैं और उसका नाम रख देते हैं पंजाब एफसी। तो आप समझ सकते हैं कि इन दोनों का लिंकअप ही है, मतलब जो मिनर्वा के जो प्लेयर होते हैं सीनियर लेवल में जो पहुंचते हैं प्लेयर, वो मिनर्वा वाले Round Glass Punjab FC में भेज देते हैं। मैंने इनसे पूछा भी है तो जो ये प्लेयर भेजते रहते हैं Round Glass Punjab FC में, और कॉमन नाम इसीलिए इन्होंने रख दिया ताकि पंजाब से एक कोई क्लब निकले जो कि अच्छे लेवल में कम्पीट करता हो। तो अगर आप आई लीग वगैरह में भी देखेंगे, आई लीग में आईएसएल में भी देखेंगे, तो वहाँ पे ना आपको मिनर्वा लिख के आएगा ना Round Glass Punjab FC लिख के आएगा, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पंजाब एफसी ही लिख के आएगा। तो ये चीज़ को क्लियर रखिएगा। लेकिन दोनों की एकेडमी जो एकेडमी है वो अलग अलग है। मिनर्वा अपनी अलग एकेडमी चलाती है और Round Glass Punjab FC अपनी अलग एकेडमी चलाती है। तो इस वीडियो में अपन राउंड ग्लास बात की ही कर रहे हैं, राउंड ग्लास की ही बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले अब अपन आते हैं कि इसके टूर्नामेंट्स कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से टूर्नामेंट में Round Glass Punjab FC compete करती है। तो आई लीग में खेलती है, आई लीग सेकंड डिवीजन में इनकी रिजर्व टीम रहती है, और उसके अलावा यूथ लीग में भी खेलते हैं और आईएसएल में भी खेलते हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा आईएसएल वगैरह में भी कंपीट करती है ये टीम, ठीक है। और इसकी फैसिलिटी में अगर हम आते हैं तो यहाँ पे आपको फुल एकोमोडेशन मिल जाएगी, हॉस्टल की सुविधा मिल जाएगी, एजुकेशन, फीफा लाइसेंस कोच मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको बेहतरीन कैंपस मिल जाएगा और उसके अलावा हाई प्रोफाइल ग्राउंड आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये सब फैसिलिटी ये लोग प्रोवाइड करते हैं। अब आपको इंपॉर्टेंट पता चला होगा कितनी इंपॉर्टेंट football academy. अब आपको चीज़ें समझ में जब आई होंगी तो अब आपको पता चला होगा कि कितनी इंपॉर्टेंट football academy. अब आते हैं अपन मेन मुद्दे में कि आखिरकार हम इस एकेडमी को ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, Round Glass Punjab FC को ज्वाइन कैसे करें। तो अगर आपको इस एकेडमी को ज्वाइन करना है तो आपको ट्राई आउट से जाना होगा। जी हाँ, आपको ट्रायल्स में पार्टिसिपेट करना होगा, तब जाके आप इनकी एकेडमी में सेलेक्ट होंगे। आपको सिंपली क्या करना है, नीचे लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मैं इनका फॉर्म दे दूंगा, वहां से जाके आपको फॉर्म जाना पड़ेगा, वहां पे फॉर्म फिल करना पड़ेगा, वहां पे अपनी डिटेल्स डालनी पड़ेगी। जब आप लोग वहां पे सबमिट करेंगे तो वो लोग अपनी एक स्पेसिफिक डेट को बुलाएंगे, वहां पे जाके आपको ट्रायल्स देना होगा। तो जब आप ट्रायल्स में सेलेक्ट होंगे तभी इस एकेडमी में आप सेलेक्ट होंगे। और उसके अलावा दूसरा जो प्रोसेस है वो ये लोग खुद ट्रायल्स रिलीज करते हैं, साल में इनके ट्रायल्स आते रहते हैं, हर साल आते रहते हैं, साल डेढ़ साल के डिफरेंस में आते रहते हैं। तो अगर उनके ट्रायल्स में जाते हैं आप तो वहाँ से भी आप सेलेक्ट हो सकते हैं इनकी एकेडमी में, ठीक है। तो ये दो तरीके से आप हो सकते हैं इस एकेडमी में सेलेक्ट। अब उसके अलावा मेन मुद्दे में आते हैं कि इसमें एज क्राइटेरिया क्या होती है, ठीक है, क्योंकि कई लोग सोच रहे होंगे इतनी अच्छी football academy है तो यार सीनियर लेवल जूनियर लेवल में है क्या। तो मैं एज क्राइटेरिया आपको बता दूं तो ये दो बेसिस में काम चलाते हैं। तो ये पहला जो वाला जो प्रोग्राम होता है वो 10 साल से 18 साल तक के प्लेयर के लिए एलिजिबल होता है, जिसमें ये लोग रेजिडेंशियल प्रोग्राम चलाते हैं। तो यहाँ पे आपको एजुकेशन वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो 10 साल से 18 साल तक के प्लेयर इसमें एलिजिबल रहते हैं इस वाले प्रोग्राम में। फिर उसके अलावा जो दूसरा प्रोग्राम होता है वो 18 साल से ऊपर वाले प्लेयर, 18 साल से ऊपर जितनी भी एज है आपकी, 18, 19, 20, 21, 22, 23, सीनियर लेवल जितने भी लेवल में हैं आप, तो इसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे। जी हाँ, यहाँ पे एज का कोई भी बाउंडेशन नहीं है। अगर आप इनके ट्रायल्स में अगर सेलेक्ट होते हैं तो डेफिनेटली आप इस अकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ठीक है, एज का यहाँ पे कोई भी बाउंडेशन नहीं है, ये चीज़ आप क्लियर सुन लीजिए। फिर उसके अलावा अब हम आते हैं फ़ीस में। देखिए मैं फ़ीस का कंफर्म नहीं बता सकता हूं क्योंकि मुझे इतनी ऑफिशियल तरीके से चीज़ें कंफर्म नहीं हुई हैं, लेकिन फिर भी मुझे जो एस्टिमेट लग रहा है कि आखिरकार इनका मिनर्वा के साथ लिंकअप है तो कहीं ना कहीं एक जैसी फ़ीस मुझे लग रही है कि इनकी लगेगी। लेकिन अगर आप इनके ट्रायल्स वगैरह में अगर पार्टिसिपेट करते हो तो वहाँ जाके भी आप कन्फर्म करा सकते हैं। लेकिन जो मैं कहूँगा कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है मिनर्वा के लेवल की ही यहाँ पर फीस लगी। और उसके अलावा अगर आप सीनियर लेवल में जाते हैं तो अगर इनके लीग वगैरह में खेलते हैं, आई लीग वगैरह में खेलते हैं, तो डेफिनेटली आपको फीस देने की क्या जरूरत पड़ेगी, आपको तो खुद सैलरी ही मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ को समझ लीजिएगा आप। अब उसके अलावा देखिए ये चीज़ें तो हो गई कि एकेडमी को ज्वाइन कैसे करते हैं। अब इनके ट्रायल्स का पता कैसे करेंगे यार, तो इनके आप ऑफिशियल जो इंस्टाग्राम चैनल वगैरह हैं इनको फॉलो कर सकते हैं रेगुलर बेसिस में, तो वहाँ जाके आपको इनके ट्रायल्स वगैरह की खबर मिल जाएगी। और उसके अलावा आप, मैंने जैसा बताया कि ट्राईआउट्स को बुक करके भी आप जा सकते हैं। तो और यही थी चीज़ें, यही चीज़ें जो आपको मिनर्वा एफसी के बारे में थी वो जो बतानी थी। अब मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आई होंगी, एक एक चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई तो यार कमेंट में बताइएगा, तो फिर भी मैं क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। फिर भी अगर पसंद आ गया है वीडियो तो प्लीज़ लाइक करके जाना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलूंगा एक और नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.